हेलो दोस्तों, welcome to Hari technical. दोस्तों आज का जो मैं वीडियो लाया हूँ वो लाया हूँ दोस्तों, आप लोग जो comment kiye hain उसका answer बताऊंगा और दोस्तों इसमें कंपोनेंट का value भी बताऊंगा। तो video को लास्ट तक देखिए, जानिए, समझिए और सीखिए और अपना sarkit को ok kijiye. तो चलिए doston video को शुरू करते हैं। तो doston पहला जो comment लेने वाला हूँ, सद्दाम लिख रहे हैं कि सर कितने वोल्ट का पीएफ लगाना है और IC को कैसे शॉर्ट करें। तो जैसे कि आपका sarkit में IC fault हो जाता है तो उनके बारे में, उसके बारे में पूछे हैं तो मैं बता रहा हूँ। देखिए 105 जे और 400 वोल्ट का आपको पीएफ लगा देना है, ठीक है doston, और 1 मेगा ओम का रजिस्टर इस तरह से लगा लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में ये जो है आपका IC, इसको ये जो चार लेग है इसको शॉर्ट कर देना है, ठीक है। शॉर्ट करने के बाद में ये जो पीएफ है, पीएफ का कनेक्शन आप इधर कीजिएगा चाहे इधर कीजिएगा, चाहे आप कोई भी एक एमओवी का कनेक्शन देखिए कहाँ में है वहाँ में इस तरह से कर दीजिएगा और उसके बाद में आपका sarkit बिल्कुल ok हो जाएगा। तो ये हो गया आपका पहला comment का answer और अपना value भी इस पीएफ का जान चुके हैं कैसे कौन सा लगाना है। नेक्स्ट जो comment लेने वाला हूँ वो है रवि शर्मा, एमओवी कितने वोल्ट का है। तो दोस्त मैं आपको बता रहा हूँ कि कौन सा एमओवी कितने वोल्ट का आता है। तो देखिए मैं जैसे फोर एमओवी का value आप देखिएगा 471 अगर इसमें लिखा रहेगा तो समझिए वो, वो एमओवी 300 वोल्ट तक सह सकता है, ठीक है। इस तरह का जो जितना वोल्ट का आप लगाएंगे उस टाइप में ये इतना 9 वाट 12 वाट ये सब का अलग अलग एमओवी आता है। तो जिस जितने 9 वाट में ज़्यादातर आपको मिलेगा 471 और zero seven D five double one K, ये ज़्यादातर मिलेगा, क्योंकि ये एमओवी, ये जो एमओवी लगा रहता है sarkit में, इसका value का ऊपर ही ये, ये, ये value जो है ये 9 वाट 7 वाट में ज़्यादातर लगा रहता है। तो 9 वाट में ज़्यादातर मिलेगा आपको zero seven D five double one K, ये 320 वोल्ट तक सह सकता है। उससे ज़्यादा हो, होगा तो एमओवी ख़राब हो जाएगा और साथ तो उसके बाद में ये जो रजिस्टर है ये भी ख़राब हो जाता है। तो ये हमेशा ध्यान रखिए, अगर ये जो value है ये आप देख लीजिएगा, कोई किसी में कॉपी डायरी वायरी में लिख के रखिएगा जिससे आपको समझने में आसानी होगा। तो ये एमओवी का value इस तरह का होता है zero seven D five double one K, ज़्यादातर 9 वाट में मिलेगा आपको, 320 तक इसका वोल्ट का एक कैपेसिटी है, इससे ज़्यादा आएगा तो ख़राब हो जाएगा। ये हो गया आपका comment का answer. और नेक्स्ट जो है पिंटू साहू, इन्होंने लिखा है एमओवी का value kya hai जी। तो ये भी सेम है आपका एमओ की, एमओवी, एमओवी का जो value होता है यही है। आप zero seven D five double one K लगा सकते हैं नाइन वाट में, ठीक है। नेक्स्ट जो comment है प्रीतम कुमार, एमओवी निकाल देने के के बाद भी सीरिंज जलता है। तो दोस्त ये जो आप जो फॉल्ट बता रहे हैं ये हो गया आपका आईसी का फॉल्ट। अगर आप सीरीज में इसको sarkit को टेस्ट करेंगे और आपका सीरिंज लैंप जल रहा है तो समझिए कि आपका आईसी ख़राब है। तो आपको इसी तरह से लगाना होगा, जैसे मैं आपको फर्स्ट में बताया हूँ कि ये आईसी को शॉर्ट कर लीजिएगा और ये 105 जे 400 वोल्ट का पीएफ ले लीजिएगा, 1 मेगा ओम का रजिस्टर लगा लीजिएगा और इस दोनों किसी भी लेग में लगा के आप अपना sarkit को ok कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आप लोगों को sarkit में कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप comment में कमेंट कीजिए, मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा और अपना sarkit ok कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा और दोस्तों Bell icon press करना मत भूलिएगा। तो thank you for watch Hari technical, thanks.